ये Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज का Part-2 है। इससे पहले इस चैप्टर से हम एक पार्ट पढ़ चुके हैं, उस पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। आज हम कुछ बेसिक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसका सबसे आसान तरीका देखेंगे। आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम किस तरह के क्वेश्चन को आज सॉल्व करने जा रहे हैं। हम ना ही इसमें रेशियो मेथड इस्तेमाल करेंगे, ना ही फॉर्मूला लगाएंगे, हम कुछ अलग मेथड का इस्तेमाल करके ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये पहला क्वेश्चन है, एक हज़ार रुपया का दो वर्ष का दस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। आपने रेशियो मेथड सीखा होगा कि दो वर्ष का जो रेशियो है वो दो अनुपात एक होता है। हम सबसे पहले एक हज़ार रुपया का दस परसेंट निकालते हैं, दस बटा हंड्रेड, तो यहाँ से हमें मिलता है कितना, एक सौ रुपया। ये एक वर्ष का है। उसके बाद इस एक सौ रुपया का हम फिर से दस परसेंट निकालते हैं, यहाँ पे हमें कितना रुपया मिलता है, दस रुपया। अब हम रेशियो मेथड से इसे कैसे बना रहे थे, दो अनुपात वन है। पहले वाला जो एक सौ आया है हम पहले रेशियो से गुना कर देते हैं, दूसरे वाला जो दस आया है हम दूसरे रेशियो से गुना कर देते हैं। यहाँ पे हमें मिलता है दो सौ रुपया और यहाँ पे मिलता है हमें दस रुपया, तो हमारा ब्याज हो जाता है दो सौ दस रुपया। ये हमारा Compound Interest है। हम इस मेथड का इस्तेमाल नहीं करके हम एक अलग मेथड का इस्तेमाल करेंगे। Part-1 के वीडियो में हमने सभी मेथड बनाना सीखा है, अब हम एक नया मेथड सीखेंगे। यहाँ पे टेन परसेंट दिया गया है रेट, इसे हम दस बटा हंड्रेड कर लेंगे, मतलब भिन्न में बदल लेंगे। ये आपने परसेंटेज में सीखा होगा। इसे कटाएंगे तो यहाँ पे आएगा एक बटा दस। बस इसी के ऊपर सारा क्वेश्चन सॉल्व होगा। हम प्रिंसिपल लिख लेते हैं और अमाउंट लिख लेते हैं। ये हमारा मूलधन है और ये हमारा मिश्रधन है। हम मूलधन किसे मानेंगे, ये जो दस है उसे हम मूलधन मानेंगे, तो यहाँ पे हम मूलधन के नीचे दस लिख देते हैं और ऊपर वाला जो अंक है हम मूलधन में जोड़ देंगे, मतलब टेन प्लस वन ग्यारह हो जाएगा हमारा मिश्रधन, मतलब कि अमाउंट। अब दो साल के लिए बोला गया है तो हम इसे भी दोगुना कर देंगे और इसे भी दोगुना कर देंगे। अगर तीन साल के लिए बोला जाए तो यहाँ पे हम तीन लिखेंगे, पर यहाँ पे दो साल बोला गया है तो हम दो लिख रहे हैं। अगर चार साल बोला जाएगा तो चार लिखेंगे। यहाँ पे दो साल बोला गया है, हमने दो लिखा, इसका स्क्वायर करेंगे यहाँ पे आएगा एक सौ और इसका स्क्वायर करेंगे यहाँ पे आएगा वन टू वन। अगर हम इन दोनों को माइनस करें, एक सौ इक्कीस से एक सौ को माइनस करें तो हमें मिलेगा इक्कीस। ये जो है इन दोनों का डिफरेंस है इक्कीस। अब हमें क्या देखना है, यहाँ पे हमारा मूलधन कितना है एक सौ, पर क्वेश्चन में हमारा मूलधन है एक हज़ार रुपया। एक सौ में हम कौन सी संख्या गुना करेंगे कि वह एक हज़ार हो जाएगा। अगर एक सौ में हम दस का गुना करें तो वो एक हज़ार मतलब इस मूलधन के बराबर हो जाता है। इसी दस को हम इस इक्कीस में गुना कर देंगे, इक्कीस गुना दस इक्वल टू दो सौ दस रुपया आ जाएगा हमारा Compound Interest, मतलब कि टोटल ब्याज। जैसा भी क्वेश्चन हो हम इस ट्रिक का इस्तेमाल करके उसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि बारह सही एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर से छः हज़ार चार सौ रुपया का दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। यहाँ पे हमें रेट कितना दिया गया है, बारह सही एक बटा दो, मतलब कि बारह दूनी चौबीस प्लस वन, एक पच्चीस बटा दो। इसका हम परसेंटेज हटा के इसे भिन्न में कर लेंगे। तो इसे हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यहाँ पे हम एक सौ से गुना कर देंगे। इसे अब हम कटा देंगे, पच्चीस चौका सौ, तो यहाँ पे आ जाएगा एक बटा आठ। अब हम मूलधन लिखते हैं और मिश्रधन लिखते हैं। मूलधन हमारा कितना होगा, ये आठ, और ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या में जोड़ देंगे, मतलब eight plus one equal to nine, ये हो जाएगा हमारा अमाउंट। अब हम इसे स्क्वायर कर देंगे क्योंकि यहाँ पे दो वर्ष के लिए बोला गया है, इसका स्क्वायर करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा चौंसठ और यहाँ पे हमें मिलेगा इक्यासी। अब हमें ब्याज निकालने के लिए इन दोनों को माइनस करना पड़ेगा। इक्यासी से अगर हम चौंसठ को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, हमें मिलेगा सत्रह, सत्रह रुपया मिलेगा हमें यहाँ से डिफरेंस। अब हमें क्या करना है, ये चौंसठ सौ रुपया है और यहाँ पे चौंसठ है। हमारा जो मूलधन यहाँ से आया है वो चौंसठ है और हमारे क्वेश्चन में दिया गया है चौंसठ सौ। अगर छः हज़ार चार सौ को हम चौंसठ से डिवाइड करें तो हमें मिलेगा कितना, मतलब कि एक सौ। तो इसी एक सौ को हम इस सत्रह से गुना कर देंगे तो यहाँ पे हमें कितना मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा सत्रह सौ रुपया। ये हो जाएगा हमारा ब्याज। सत्रह सौ कौन सा ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है। आप इस ट्रिक से सभी क्वेश्चन को बहुत आसानी से बना सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में दिया गया है कि पैंतालीस सौ रुपया का दो वर्ष बाद छः सही दो बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि मिश्रधन कितना होगा। यहाँ पे मिश्रधन मतलब हमें अमाउंट बताना है। यहाँ पे रेट कितना दिया गया है, छः सही दो बटा तीन। इसे अगर हम तोड़ेंगे तो आएगा छः तिया अठारह प्लस दो बीस बटा तीन। बीस बटा तीन को हम एक सौ से डिवाइड कर लेंगे, वन बाई हंड्रेड, तो हमें कितना मिलेगा, ये पाँच बार में कट जाएगा, तो यहाँ से हमें मिलेगा एक बटा पंद्रह। अब हमारा सेकंड स्टेप क्या है, ये हो गया मूलधन और ये हमारा अमाउंट। तो हमारा मूलधन है पंद्रह और पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह हमारा हो जाएगा अमाउंट। दो साल का निकालना है तो इसका स्क्वायर करेंगे और इसका भी स्क्वायर करेंगे। पंद्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ पच्चीस, सोलह का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे आएगा दो सौ छप्पन। हमें बताना है मिश्रधन। दो सौ पच्चीस को अगर हम दो से गुना करें तो यहाँ पे आएगा चार सौ पचास। इसका मतलब है कि दो सौ पच्चीस को अगर हम बीस से गुना करें तो हमें पैंतालीस सौ मिल जाएगा। अगर यहाँ बीस से गुना है तो हम इसे भी बीस से गुना कर देंगे। इसे अगर बीस से गुना करेंगे, जैसे कि हम ब्याज निकालने में ब्याज को गुना कर रहे थे उसी तरह हम इसे गुना करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा फाइव वन टू जीरो, ये हो जाएगा हमारा अमाउंट।